ये बजेट सो साल की भहिंकर आपदा के बीच सो साल की विकास का नया विश्वास लेकर आया है ये बजेट अर्थ ववस्ता को मजबूती देने के साथ ही सामान्य मानवी के लिए अनेक नए अवसर बनाएगा ये बजेट more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई संभावनाओं से भराव गुआ है और एक नया क्षित्र और खुला है और वो है green jobs का ये बजेट ततकालिन आवशकताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिस्षित करता है ये पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर खेत्र में स्वागत हुआ है सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है उसने जन्ता जन्रादर्ण की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है जीवन के हर खेत्र में आधुनिकता आए टेक्नलोजी आए जैसे किसान ड्रॉन हो बंदे भरा ट्रेन हो डिजिकल करेंसी हो बैंकिंग के खेत्र में डिजिकल युनिट्स हो फाइविसीस, सर्विसीज का रोल आउट हो नेशनल हेल्थ के लिए डिजिटल इकोसिस्टिम हो इनका लाव हमारे युवा हमारे मद्यमबर्ग गरीब, दलीद, पिछडे यह सभी वर्गों को मिलेगा इस बजेट का एक महत्वपुन पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पकता घर हो नल से जलाता हो उसके पास सवचाले हो गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पहड़ी छेत्र है हिमाले का पुरा पट्टा जहां जीवन आसान बने वहां से पलायन ना हो इसे ध्यान में रखते विए भी नई गोशना की गई है हिमाचल उत्राखन जम्मु किश्मीर नौर्थ इस्ट ऐसे एक छेत्रों के लिए पहली बार देश्ट में परवत माला योजना शुरू की जा रही है ये योजना पहड़ों पर ट्रांस्पर्टेशन और कनेक्टिविटी की आदुनी की ववस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ती गाउं है बौर्डर के गाउं है जिसका वाइबरंट होना जरूरी है जो देश की सिकुरिटी के लिए भी आवश्रक्त है उसको भी बहुत बड़ी ताकत मिलेगी भारत के कोटी कोटी जनों की आस्ता मा गंगा की सफाई के साथ साथ किसानों के कल्यान के लिए एक महतवपूर कदम उठाया गया है उत्तराखन, उत्तरप्रदेश, जारखन, बिहार, पस्चिममगा इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को पोट्षान दिया जाएगा इससे मा गंगा की सफाई का जो अभियान है उसमें मा गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी बजेट के प्रावधाम यह सुनिश्चित करने वाले हैं कि क्रशी लाबप्रद हो स्टार्ट अप्स को प्रोसान देने के लिए विशेश फंड हो या फिर फूर्ट प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज इससे किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी MSP खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सवा दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसफर किये जा रहे है कोरोना काल में MSP यानि हमारे छोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश ने लगातार अनेक निर्णे लिए थे अनेक प्रकार की मदद पहुँचाई थी इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वृद्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68% डोमेस्टीक इंडिस्टी को रिजर्व करने का भी बढा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा ये आत्मन दिर्भाता की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इंवेस्टमेंट से अर्थ बबस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए अवसर भी बनेंगे मैं वित्न मंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ